नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में Nifty BankNifty के अपकमिंग वीक के लेवल्स को समझेंगे। मैंने आपको कहा था कि ओवरऑल जो टेक्निकल ट्रेंड है वो स्ट्रांग दिख रहा है, 25,000 तक के लेवल्स दिख सकते हैं, लेकिन वैसा नहीं हुआ। लेकिन आज फाइनली जो वीकली क्लोजिंग है वो एक कंसोलिडेट जोन के ऊपर हुआ है और हमने आपको कंटिन्यूस कहा 24,400 के ऊपर की क्लोजिंग बाजार को 24,800 टू 25,200 तक के लेवल्स को दिखा सकता है और आज फाइनली बाजार 25,500 के ऊपर की क्लोजिंग रही है। साथ में एक स्टॉक जो हमने कहा कि शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए आउट परफॉर्मिंग होगा, उस स्टॉक का नाम है पेटीएम और Paytm one sided out perform कर रहा है। 500 के आसपास के लेवल से 560 70 तक के लेवल्स दिख रहे हैं और प्रोबेबिलिटी है कि 800 तक का लेवल्स भी दिख सकता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप जाकर के ब्लाइंडली खरीद लें। मैं हमेशा कहता हूं आपको ब्लाइंडली ना ही इन्फ्लुएंस होना है, ना ही बातों को फॉलो करना है। खुद के एनालिसिस के बाद ही किसी स्टॉक में आपने ट्रेड लेने हैं। सुजलॉन में हमने आपको कहा कि आप पैनिक नहीं करें, 2013 वाला अब लेवल नहीं दिखेगा, मैक्सिमम डाउन ट्रेंड 52 टू 56 के लेवल्स दिखेंगे। वो बाजार के सेंटिमेंट के कारण वीक रहा और आज अगेन देखेंगे तो Suzlon near around upper circuit के आसपास ट्रेड होते दिखे। टाटा पावर के मेरे व्यूज वीक हैं, जो मैंने कंटिन्यूस हमारे ट्रेडर्स ड्रीम पे कहा। टाटा मोटर्स के व्यूज स्ट्रांग हैं और आज देखें तो टाटा मोटर्स आउट परफॉर्म कर रहा है। अभी भी जो मेरे व्यूज स्ट्रांग हैं वो आई एक्स को लेकर के हैं, जो कंटिन्यूस हमने आपको सजेस्ट करे और मुझे लगता है कि आउट परफॉर्मिंग ट्रेंड अभी भी बाकी है। H D F C life काफी स्ट्रांग था, लेकिन इस समय थोड़ी अंडर परफॉर्म है, लेकिन अगेन वो स्टॉक आउट परफॉर्म बहुत जल्द करते दिखेगा। अडानी विलमार बाय ऑन डिप्स वाला स्टॉक है, जब तक 330 के नीचे नहीं जाता है बाय ऑन डिप की अपॉर्चुनिटी है। बाजार के सेंटिमेंट के कारण प्रॉफिट बुकिंग आई, लेकिन 390 के ऊपर के क्लोजिंग के बाद एक बड़े रैलीज दिखेंगे। तो आप खुद के वॉच लिस्ट बनाएं, फिल्टर आउट करें और जो ट्रेंडिंग स्टॉक है वहां से आप शॉर्ट टू मीडियम टर्म के गेन को लेने के अपॉर्चुनिटी को आप फाइंड आउट करते रहें। तो सबसे पहले Nifty, Nifty सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम पे क्या दिख रहा है। Nifty को डेली टाइम फ्रेम पे देखें तो एक कंसोलिडेट जोन को ब्रेकआउट करा और ये जो गैप डाउन था इस प्रोबेबली गैप डाउन को फील करते दिखेगा। इसीलिए हमने कहा कि 24,800 और 25,200 ये दो लेवल है जो एक्सपेक्ट किया जा सकता है। ओवरऑल जो टेक्निकल ट्रेंड है वो काफी स्ट्रांग है। इस समय देखें तो आज 20 डेमा के ऊपर की क्लोजिंग रही है और सिंपली अगर मैं आपको डेली टाइम फ्रेम पे दिखाऊं तो यहाँ देखेंगे तो इसने एक कंसोलिडेट जोन को ब्रेकआउट करा और मैंने कहा भी था कि 23980 के नीचे जब तक बाजार नहीं जाए पुट के वीकली बड़े ट्रेंड एक्सपेक्ट मत करना। यहाँ इसने कंसोलिडेट बनाया, 50 डेमा का सपोर्ट लिया और अगेन ये ऑल टाइम हाई के प्रोबेबिलिटी लेवल को जा सकता है। या अब अगर आप नीचे के ट्रेंड को लेंगे तो 24400 के नीचे के लेवल्स पर ही लेंगे। तो पहले एक बार मैं वीकली टाइम फ्रेम के लेवल को दिखा दूं, फिर आगे के ट्रेंड को एक्सपेक्ट करेंगे। एकदम शानदार सपोर्ट जो 24,000 का है वहां से सपोर्ट लिया है और प्रोबेबिलिटी इस गैप डाउन के जो ब्लैंक गैप डाउन थे इसको ये फील करते दिखेगा। अब मैं आपको टू आवर के टाइम फ्रेम पे बेस्ट पॉसिबल ट्रेंड जो है वो आपको दिखाता हूँ। इसको हाइड कर देंगे और यहाँ देखेंगे तो ये पूरा ही कंसोलिडेट लेवल है और ऑलरेडी ब्रेकआउट हो चुका है। तो अब जो यहाँ से लेवल ऊपर के तरफ ऑलरेडी ब्रेकआउट हो चुका है, अब जो ऊपर का लेवल मुझे दिख रहा है वो 24,800, 25,020 और 25,260 प्लस तक का लेवल दिख रहा है। लेकिन अगर पुट के ट्रेंड आपने लेने हो, पुट के ट्रेड इनिशिएट करने हो तो मिनिमम, चूंकि ये तो पूरा सपोर्ट ही है, तो मिनिमम 24,320 के लेवल को टूटने दें, तभी वीकली टाइम फ्रेम पे 24,040, 23,920 और 23,700 एक्सपेक्ट करेंगे। इसके नीचे की अगर डेली क्लोजिंग नहीं हो तो वीकली टाइम फ्रेम पे या हम जो पोजिशनल ट्रेड लेते हैं उसको बचेंगे। अगर ये कंटिन्यू करता है तो पहला ब्रेकडाउन 24,840, 920 के आसपास से हो सकता है और दूसरा 25,180 और 25,320 के बीच से हो सकता है। यहां से 300 को तोड़ा तो पहला रिवर्सल 23,980 और 2480 के बीच से हो सकता है और दूसरा रिवर्सल 23,720 के आसपास से हो सकता है। ये सिंपल एनालिसिस है और ये जो लेवल्स मैं कह रहा हूँ ये बिल्कुल मन से नहीं कह रहा हूँ, ये एनालिसिस का लेवल है। तो ऐसा नहीं समझे कि सर अपने मन से कुछ भी कह रहे हैं। आप लेवल्स को लिखें, आप मुझे बताएं कि भैया आपने जो कहा था वो बिल्कुल फॉलो नहीं होते दिखा। Banknifty अभी भी अंडर परफॉर्म है, वीकली टाइम फ्रेम पे प्रीवियस वीक के बॉडी के नीचे ही है, यहाँ देखेंगे, लेकिन अच्छी खासी रिकवरी हुई और हमने कहा भी था कि ये एक सपोर्ट जोन है तो यहाँ से एक रिकवरी हो सकता है फिर ब्रेकडाउन के लिए। तो bank Nifty weekly time frame पे अभी भी वीक है, लेकिन डेली टाइम फ्रेम पे अभी भी कंसोलिडेट जोन में है। जब तक इस रेंज को ब्रेकआउट नहीं करता है मुझे लगता है कि बड़े ट्रेंड एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। तो जो डेली टाइम फ्रेम या Banknifty के ट्रेडर हैं उनको याद रखना चाहिए, अगर 800 नहीं भी तो अगर सिंपली देखें तो ये अभी रेजिस्टेंस के आसपास का है, तो ये वाला जो हाई था लगभग आपको अगर Banknifty के ऊपर के ट्रेड लेने हैं तो 50,740 के ऊपर ही एक बड़े डायरेक्शनल ट्रेंड लेंगे। अगर ये लेवल ब्रेकआउट हुआ तो पहला टारगेट नियर अराउंड देखेंगे तो 51,200, दूसरा 51,640 और तीसरा लेवल देखेंगे तो लगभग लगभग 52,000 प्लस तक का लेवल दिखेगा। लेकिन नीचे के ट्रेड अगर आपको इनिशिएट करने हो तो ये तो पूरा कंसोलिडेट जोन है, इस कंसोलिडेट जोन के लिए 50,080 के लेवल के ब्रेकडाउन इंपोर्टेंट हैं। अगर ये लेवल टूटा तो 49,720 पहला, 49,300 दूसरा और उसके बाद 49,000 के लेवल भी दिख सकता है। लेकिन इन बिटवीन इन बिटवीन 50,080 और 50,000 सेवन फोर्टी ये कंसोलिडेट जोन है। इस जोन में बड़े ट्रेंड एक्सपेक्ट करने से बचेंगे। जब भी ये गिरा, ये कंसोलिडेट करके एक बड़ा रिवर्सल भी दिख सकता है। अगर ऊपर के तरफ ब्रेकआउट करा तो पहला रिवर्सल 52,000 के आसपास से हम एक्सपेक्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ से, या फिर आप 51,600 पहला रिवर्सल और 52,000 दूसरा रिवर्सल, और नीचे अगर ये यहाँ से ब्रेकडाउन करता है तो 49,720 पहला और उसके बाद लगभग 48,880 दूसरा, ये दो रिवर्सल जोन होगा। और पेटीएम जो मैंने कहा कि आउट परफॉर्म करते दिखा है, वहां अगर मैं आपको पेटीएम के चार्ट भी दिखाऊं तो पेटीएम यहां मैं वीकली टाइम फ्रेम पे दिखाता हूं। ऑलरेडी इसने एक बड़े कंसोलिडेट जोन को बनाए, यहां देखेंगे ये पूरा कंसोलिडेट जोन बना, इसको ब्रेकआउट रिटेस्ट, अब ये ट्रेंड प्रोबेबली 800 जैसे लेवल्स को हिट करते दिखेगा। टेक्निकली जब तक ये 500 के नीचे नहीं जाता है, वीकनेस नहीं है, slow and steady upper side के ट्रेंड दिख सकता है। तो आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video.